Hello everyone, welcome to school lesson, आज हम परेंगे class 7th science का chapter 15 light तो light क्या होता है कि आप लोग ने कई बर देखा होगा कि आपके घर में अगर कोई hole है, ventralition है उसमें से कुस रोशनी अंदर की तरफ इस तरीके से आते हैं, सीदी सीदी घर पे जो है रोशनी गिटते हैं वही जो है, वही light है, तो आपने ये भी देखा होगा, जो scooters का light होता है या फिर cars का, engines का, कोई भी engines का, और trains का, मतलब जो भी vehicles होते हैं उसमें जो head lamps होते हैं, head lamps का मतलब होता है, सामने जो light होता है, उसमें से रोशनी निकलते हैं या फिर torse होते हैं, torse में से भी आपने रोशनी को सीधी सीधी निकलते हुए देखा होगा जब आप टॉर्स जलाते हैं तो रोशनी सो है वो तेरी मेरी नहीं निकलते हुए एकदम सीधी तरीके से रोशनी को आपने निकलते हुए देखा होगा तो ये देखिए, ये एक light house है, light house में से इस तरीके से ये जो है, ये light है, देखिए light निकल रहा है सीधी तरीके से तो ये जो सारे experience है, ये क्या बताती है, what do this experience suggest, ये सारे experiences क्या suggest करते है ये क्या suggest करते है, कि light travels along a straight line, light so है, वो straightly travel करते है straightly कोई भी एक सेज़ पर कहीं पर भी किरते हैं तो ही है हमारा next topic light travels along straight line जो light है वो straight line से travel करते हैं तो यहाँ पर वुजू ने एक activity करा activity जो उसने class 6 में किया था उस activity को उसने perform किया इस activity में आप देखिए वुजू ने एक candle lamp जला लिया उसके बाद candle lamp को पहले एक straight pipe की throw سے देखा फिर एक तेडी मेरी pipe की throw से देखा तो वुजू ने देखा जब वो straight pipe से देख रहा था तो जो candle है वो दिखने लगा था candle का जो flame है वो उसको आसानी से दिखने लगा था लिकिन जब भी वुजू ने तेडी मेरी light से तेरी मेरी पाइफ से candle को देखने लगा, बेंट फाइफ से candle को देखने लगा, तो उसको ने रौशनी दिखाई नहीं दिया यही प्रूफ करते हैं कि लाइट ट्रावल सेल होंगे straight line straight line से ही travel कर सकते हैं और बेंट पाइफ यह फिर बेंट रस्ते से ट्रावल नहीं कर पाते हैं तो यह देखिए दिस एक्टिविटी शो और लाइफ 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 एल्ग इस्टेट लाइफ लाइफ रहा ला इस पाथ उसको सेंस कैसे करोंगे क्या आपको पता है जब light कोई भी एक सिखना सा surface कोई भी एक साफ surface में गिरता है तो क्या होता है तो हमारा next topic है reflection of light जो light है light की direction को change करने के लिए आपके पस एक रास्ता है जिससे आप light की direction को change कर सकते हैं अगर light कोई चिकनी सीर मतलब एक दम साफ shiny surface में गिरता है तब आप light की direction है उसे change कर सकते हैं जैसे कि अगर light कोई shining stainless steel plate मतलब अगर कोई steel की plate पे आप light को गिराते हैं या फिर एक समकता हुआ steel की spoon पे गिराते हैं तो आप light की जो direction है उसे आप change कर सकते हैं या फिर अगर light कोई water surface में गिरता है अगर साफ water surface में गिरता है and sends the path of light तब भी आप जो light का जो direction है उसे आप change कर सकते हैं कि आपने देखा है कि जो trees, buildings होते हैं वो किस तरीके से water में दिखता है mirror की तरह इस picture में आप देखिए इस picture में यह देखिए यहाँ पे कुछ trees है और यह जो है यह water surface है यहाँ पे आप देखिए यह जो trees है इसका जो picture है वो इस water में इस तरीके से देख रहा है जैसे कि यह water एक mirror है तो mirror की तरह जो water surface होते है वो mirror की तरह भी काम करते है यही लिखा है यहाँ पर any polished or shiny water surface can act as a mirror what happens when light falls in a mirror सब light mirror के उपर गिरता है तो क्या होता है तो आपने class 6 में परा था कि mirror senses the direction of light when it falls on it जब mirror के उपर light गिरता है तो mirror जो है उसका जो direction है उससे sense कर देते है यह अपने class 6 में परा था तो यह जो scenes है यह जो scenes कराते है mirror light को इससे क्या कहा जाता है reflection of light the scenes of direction by a mirror is called reflection of light तो इससे light की reflection कहा जाता है तो reflection of light देखने के लिए आपने पहले वी शायती activity करा है या फिर ऐसे ही कभी गर पे try किया होगा तो यहापे आपको क्या करना है कि यह जो tors होते है tors की light को आपको mirror की उपर गिराना है उसके बाद आपको देखना है कि किस तरीके से इसका direction change होता है तो वही वाला activity यहापे दिया हुआ है जो हम लोग next class में discuss करेंगे तो इसके लिए इतना ही आपको याद रखना है reflection of light किया है तो light किस तरीके से reflect करते हैं किस तरीके से आप light की direction को change कर सकते हैं यह सब आपको याद रखना है तो अगर वीडियो अससे लगा तो like करिएगा और channel को subscribe करिएगा Thank you